आजाद अध्यापक संग ब्लाक शाखा उमर बन अध्यक्स तेजा लाल पंजारा के नेत्वत में बाकानेर इसकंकूल पर शिक्षन समय के बाद धर्ना परदर्शन कर अनिश्चित कालिन हर्ताल प्रानंबर की गई आजाद अध्यापक सिक्षक संग के प्रान्ती आवहान के आधार पर जीला इसतरी पांस सितंबर को तिरंगा रैली एवं 13 सितंबर को भोपाल में पुरानी पैंशिन की मांगी 20 सितंबर को संकुल बाकानेर में धर्ना परदर्शन अनिश्चित кालिन हर्ताल चातर शातरों को पढ़ाने के समय के बाद धर्ना प्रदर्शन और हर्ताल प्राडम्ब की और यह क्रम निरंतर जारी रहेगा मनावर्स से यलोकेंदर जादो की रिपोर्ट आपका परीचे है? मैं तेजालाल पमार आजाद सिक्टर संग मुर्बन बलागसा का बलागर जैक्ष हरताल का उद्देश? पुरानी पेंसन मरिश्टा कर्मनती कई मांगे हैं जो सासन सेम लोग सतत मांग रहे हैं कितने दिवसी आड़ताल है? अभी तक हम लोग दिन बर बच्चों पुड़ाते हैं उसके आज साड़े-चार बजाद अपने संकूल इस्तर पर बेटकर सामके 6 बाई तक अपने आंदोलन कर रहे हैं लेकिन कल से प्लाग स्तर पर आंदोलन को अभी तक आपके प्रतिंदी मंडल कोई वरिष्ट अधिकारियों से या मुक्यमंत्री से इस संब्द में मिला? अभी तक तो ऐसी कोई ख़बर नहीं है तेरा तारीक को गिरते पानी में हम लोग एक दिन चुटी लेके भोपाल गए थे उसके पस्चास से लेकर आज तक अभी तक नतोसासन की ओर से पहल की गई है क्योंकि हमारी जो मांगे खास तो पुरानी पेंसन जो हमारा बुडाबे का सारा होता है और वर्तमान में जो दिवंगत होता है उसको कुछ नहीं मिलता है जो इटार हो गए है जो बहुत कम मुस्किल से हजार दो हजार पंद्रह सो की पेंसन मिल रही है जो इस मेहिंगे के दूर में चलाना मुस्किल साथी वरिष्टता कर्मनती गुरूजियों की वरिष्टता अनुकंपा और अतिती सिख्चगों की निमीती के लिएकर हम लोग अंदुलन कर रहे हैं सासन को इस और द्यान देना चाहिए परीशा है आपका कब से हैं आप शाज की सेवा में क्या मांगे है आपकी हमारी बांगे यह है कि अनुकंपा निम्पती है और हमको जो एन्पेस दिया जाता है उसमें हमारे सिक्षक सातियों को साथ बहुत ही अन्याय हो रहा है जब रिटार्मेंट होते हैं तो इसको 700, 800, 1500 तक मिलती है जो जीवन यापने के लिए निर्वाहा करने में अक्षम है हलो फ्रेंग्स आप देख रहे हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइपोन को दबाना बिलकुल भी ना भुलें